उत्तर प्रदेश सरकार एक तरफ अपराधियों पर बुल्डोजर चला रही है तो दूसरी तरफ साईबर अपराधियों ने उत्तर प्रदेश सरकार के ऊपर ही अपना डिजिटल बुलडोजर चला दिया है मामला ये है कि आज रात 12.23 मिनट पर उत्तर प्रदेश के बुक्यमंत्री योगी अजितनात के आफिस का ट्वीटर हैंडल हैक कर लिया गया तकरीबन 20 मिनट तक हैकर्स के कबजे में ये ट्वीटर हैंडल रहा और यहां से 500 से ज्यादा ट्वीट किये गए और कमाल की बात ये रही कि 500 ट्वीट में उन साइबर अपरादियों ने तकरीबन 5000 लोगों को टेग किया है अब बहुत बड़ी समस्त्या है कि 500 ट्वीट हैं जिसने हैक किया होगा उसके बाद जिन 5000 लोगों को टेग किया है इन तमाम लोगों को जो है साइबर पुलिस जो है उत्तर प्रदेश की उनको ढूंडे गे और गिरफ्तार करने जाएगी और फिर उनके उपर जाच-वाच करेगी और बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है कि पूरे उत्तर प्रदेश की सुरक्षा के जिम्मेदारी लेने वाली सरकार का खुद का ट्विटर हैंडल सुरक्षित नहीं है पुरा ज्यादा कह दिया आपने लेकिन सवाल तो बनता है कि इतने बड़े मुख्यमंतरी हैं इतने चाक चौबं सुरक्षा के बीच में रहने वाले मुख्यमंतरी हैं उनने के ट्विटर अकाउंट को 20 मिनट तक के लिए कबजा कर लेने वाले हैकर्स के मनसूबे क्या रहे होंगे क्या वो योगिया इतनात की प्रसिद्धी का इस्तमाल करते हुए वर्ड लेबल पर अपनी की कोशश करते हैं और साथ ही जानते हैं कल 20 मिनट के दर्मयान उन हैकर्स ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी के ट्विटर हैंडल के साथ क्या कुश किया नमस्कार मेरा नाम है अनुराग बिश्रा और आप देख रहे हैं जनता जिंशन तो जानकार लोगों का कहना है कि डीपी बदलने का खाब पाले जग रहे थे वो हैकर्स थे उनकी प्लानिंग थी कि आज हमने एक बढ़ियां सी फोटो बनाई है इने मेट करी है तो किसी की डीपी में लगा देंगे ताकि पूरी दुनिया इसको देख ले और फिर नजर में आये योगिया इतना हैकर्स ने CM Office की Official ID से मुक्यमंत्री योगया इतनात की तस्वीर ही बदल डाली है मतलब प्रदेश की तस्वीर बदलने का खाब देखने वाले योगया इतनात की Twitter handle की तस्वीर बदल दी गई है उनकी जगाँ पर एक animation character की तस्वीर को upload कर दिया गया इसके अलामा एक pin tweet किया गया इसके किये के tweet में BAYC या MAYC animator के जरिए animation की प्रक्रिया की जानकारी दी गई संभवता यह दोनों animation करने की कुछ प्रक्रिया है जिसके वारे में वो लोग दुनिया को बताना चाह रहे थे तो एक तरीके से समाझ एक काम करने के लिए उन्होंने Twitter जो है है किया था मुक्यमंत्री कार्याले की ओर से किये के tweet पर काफी लोग जो है रात में अब एक दो बजे भी लोग योगिया इतना थे उनके समर्था को फॉलोर 24 घंटा जाके रहते हैं राश्ट्रीट में तो लोगों को दिखा कि यह तो animation बगारा की बात कर रहे हैं योगी जी तो ऐसा कुछ करते नही है तब तक एक भी tweet को restore नहीं किया जा सका है पिन किये गए जो tweet में है उसमें बाश्पा नेताओं का hacking से इतना याराना क्यों है योगिया इतना आत्का तो नया नया याराना हुआ है इसके पहले भी 27 फरवरी इसी साल को भाश्पा के राश्ट्रिया द्रक्ष जेपी ताकि ट्विटर अकाउंट से रूस और यूक्रेन की मदद से जुड़े tweets किये गए थे हालांकि दूसरे tweet में नडड़ा ने अकाउंट के hack होने की जार्कारी users को दे दी थी मतलब नड़ा तब जग रहे थे या उनके हाथ में कोन था तो पता चल गया कुछी दिर बाद इस टेंडर घोशत करने का tweet किया गया इस tweet में एक link भी शेयर किया गया जिस पर लोगों को जा करके free bitcoin क्लेम करने को कहा गया था ये लोगों को बड़ा चंबा लगा कि प्रदानमंतरी मोधी जो free में एक पैसा नहीं देना चाहते हैं और जो bitcoin वाले पैसों पर भी 30% tax लेने की त यारी कर रहे हैं वो free में कैसे दे सकते हैं फिर लोगों प्रतिकरिया दी तो फिर अकाउंट रिकवर किया गया और अब योगिया इतनात के साथ भी ऐसा हुआ है रिकवर कर लिया गया है योगिया इतनात की फोटो लगा दी गई है यूजर नेम को रिकवर कर लिया गया है किसी ने हैक किया होगा या कोई और बड़े वंसूबे थे उसको आप कमेंट वाक्स में बता सकते हैं वीडियो को साजा करिएगा फिलाल के लिए इतना ही मिना नाम अनुराग मिस्टा है आप जिनतर इंट्रशन देख रहे थे